स्टॉक जरनी में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त अभी शेक शर्म और दोस्तो हम आज बात करने वाले हैं IT की दिगज कंपनी Infosys के बारे में आपको पता ही होगा कि इनका 14 तपलेल को quarter fourth का जो result है वो announce हो चुका है साधी कंपनी ने dividend भी दिया है दोस्तों इन्होंने एक buyback का जो announcement है वो भी किया हुआ है इसके बादे हम देखें कि इसके share में एक भयंकर गिरावर जो है वो देखी जा सकती है और इसका share जो है लगातार गिरता जा रहा है इसी के उपर हमारे subscribe जो है तो वो भी पूछना चाते है कि सर क्या हमें अभी इसका जो share है वो जो हमने holding की हुई है क्या उसको हम sale कर सकते हैं या उसे हम बरकरार करके चलें दोस्तों यदि हमें एक news देखें देखें न्यूज में भी दिया हुआ है दोस्तों why enforces share plunged 6% after quarter fourth result and share buyback तो ये एक गिराबट वाली news है दोस्तों लगातार इसका share जो है वो गिरता ही जा रहा है वहीं company ने का है दोस्तों ये देखें the sequential growth was uninspiring इन्होंने माना है कि हमारी growth जो है वो uninspiring है अभी और beating expectations every time is not easy इन्होंने ये भी का है कि expectation को beat करना हर बार जो है मुमकिन नहीं हो पाता है दोस्तों क्योंकि इनका कहना भी सही है यदि हम company को देखें तो overall बहुत ही शानदार company हो जाती है और year on year basis पर देखें तो around 17% का growth जो है इन्होंने दिखाया है लेकिन यदि quarter to quarter basis पर देखें इस quarter में इन्होंने थोड़ा underperform करके दिखाया है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं हो जाती है दोस्तों देखें क्योंकि company जो है वो शानदार company है बहुत अच्छी खासी company हो जाती है और long term में शानदार growth जो है ये company बना कर देती है तो ये देखें कंपणी ने कुछ targets भी दिये हैं दोस्तों जो की ये achieve करते हुँ दिखाएंगे ये देखें IT play and suggesting a price target रुपी 1660 1660 रुपे के इन्होंने target दिये हैं और भी काहें इन्होंने दोस्तों की इससे भी उपर के target जो है इनके है और आने वाले quarter में अच्छा कासा परफॉर्म करके ये company दिखाने वाली है और दोस्तों यदि हम इसके chart के बारे में बात करें ही ये देखिए ये हमने इसका daily chart लगा हुआ है आपको दिखायता है दोस्तों ये दिखिए यदि हम इसके डेली चार्ट के बारे हम बात करें इसने एक हाई लागा था करीबन ये देखिए दोस्तों 1474 रुपे का लेकिन उसके बात से देखे तो एक भेंकर गिरावट इसके शेयर में देखने को मिल रही है और यहीं यदि हम बात करें इसके support की विरुश्तों एक strongly support जो है इसका बना हुआ है करीबन ये देखिए 1331 रुपे पर एक strongly support बना हुआ है तो हमारे साब से दूस्तों देखिए suggestion में हम आपको यहीं बताना चाहेंगे कि दमदार कंपनी है लॉग टर्म में शांदार यह कंपनी हो जाती है अच्छा खासा पर्फोर्मेंस करके देती है लॉग टर्म में तो ज blender एदी आप लॉगटर्म इन्वेस्टर हैं तो बिलकुल इस शेयर को लॉड करके में चलिए यदि आपके पास holdings हैं तो बिल्कुल एक share भी इस stock का नहीं बेगना है आपको इस company का नहीं बेगना है और शांदार company है उस्तों long term में अच्छा खासा मुनाफ़ा ये company आपको बना कर देने वाली है तो हमारी तरफ से उस्तों suggestion ही होगा कि बिल्कुल आप hold करके ही चलें तो ये बताने के लिए हमने वीडियो बने तो यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और इसी प्रकार की जो भी अच्छे न्यूज होंगी latest shares के बारे में हम न्यूज लेके आत रहेंगे आपके लिए वीडियो